यूपी की जौनपुर सीट हॉट सीट मानी जा रही है। bsp सुप्रीमो मायावती ने श्रीकला यानी धनंजय की पत्नी का टिकट काटकर एक आंदोलनकारी व्यक्ति को दे दिया। विस्तार से पूरी खबर बताएँगे, लेकिन पहले बता दें कि यूपी की राजनीति में किस तरीके से लगातार दिलचस्प मोड़ आता जा रहा है। लगातार बसपा जो है वो अपनी फुल फॉर्म में दिखाई दे रही है और जिस तरीके से bsp की रैली में भीड़ जुट रही है, इससे यही लग रहा है कि 24 में bsp जो है वो बड़ा खेला करने वाली है। लगातार जिस तरीके से तमाम लोग प्रोपेगेंडा चला रहे हैं, फेक खबरों को लेके bsp सुप्रीमो मायावती ने भी बड़ा ट्वीट किया और लगातार आप देखेंगे कि किस तरीके से bsp की जो छवि है उसको खराब करने के लिए लगातार टीवी अखबार में बैठे जातिवाद, मनुवाद पत्रकार लगातार खबरें चला रहे हैं। जिस तरीके से बहुजन नेताओं को बदनाम करने के लिए दिन रात प्रोपेगेंडा चलाया जाता है, उसी तरीके से bsp सुप्रीमो मायावती की छवि को खराब करने के साथ साथ जिस तरीके से bsp को खत्म करने के लिए तमाम लोग जो हैं दिन रात बैठकर प्रोपेगेंडा चलाने का काम करते हैं, अब ये भीड़ बता रही है कि वो अपने एजेंडे में फ्लॉप साबित होते हुए नजर आ रहे हैं। तमाम लोग सोशल मीडिया पर तरह तरह की बातें कर रहे हैं, लेकिन bsp सुप्रीमो मायावती ने साफ कहा है कि आपको किसी भी बहकावे में आने की जरूरत नहीं है। तमाम तरीके की खबरें जो हैं वो अफवाहों को बढ़ावा दे रही हैं। इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश की जौनपुर सीट को हॉट सीट माना जा रहा था, जिस पर धनंजय की धर्म पत्नी श्रीकला जी को खड़ा किया गया था। अब तो उनका टिकट काटकर वहां पर जो है bsp के सांसद श्याम सिंह यादव जी को खड़ा किया गया है। सोचिए, दिलचस्प होने वाला है 24 का चुनाव, खासकर तो bsp की जो लगातार राजनीतिक भागीदारी है वो दिलचस्प होती हुई दिखाई दे रही है। आप लगातार देखेंगे कि आगरा हो चाहे कानपुर हो, इसके साथ साथ आप मध्य प्रदेश की बात करें तो वहां पर किस तरीके से मुरैना में जो भीड़ जुटी वो वाकई में काबिले तारीफ है। पूरी सड़कों पर जनसैलाब उमड़ गया था। जिन लोगों को लगता था कि बसपा खत्म हो चुकी है, वो जरा इन तस्वीरों में ये भीड़ देखे, ये फुटेज देखे, किस तरीके से लोगों का समर्थन मिल रहा है, लोगों के अंदर सामाजिक जागरूकता पैदा हो रही है। और तमाम लोग दिल्ली के पूर्व सोशल जस्टिस मंत्री आम आदमी पार्टी छोड़कर अब वो bsp में शामिल हो चुके हैं। उन्होंने लगातार मीडिया में बाइट देकर कहा कि अब मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपनी पार्टी में आ गया हूं। आप लगातार देखेंगे कि किस तरीके से लालगंज की सीट पर भी उन्होंने इंदू चौधरी को मैदान में उतारा, जो लगातार संघर्ष कर रही हैं, जो लगातार एसटी, एससी, ओबीसी, माइनॉरिटी के हक अधिकारों पर दिन रात काम कर रही हैं, कैडर चलाती हैं बाकायदा।
shambhu कुमार सिंह को वैशाली लोकसभा सीट का प्रत्याशी बनाया है, जो पिछले 10 सालों से पत्रकारिता कर रहे हैं, समाज की आवाज को बुलंद करने का काम कर रहे हैं। सोचिए चंडीगढ़ सीट से डॉक्टर रितु को मैदान में उतारा है। सोचिए जब पढ़े लिखे लोग मैदान में जाएंगे, सड़क से संसद जाएंगे, तो वाकई में बदलाव आएगा। एक तरफ धर्म की राजनीति को मजबूत करने का प्रयास किया जा रहा है, दूसरी ओर bsp ही एकमात्र पार्टी है जो लगातार बहुजन समाज के साथ साथ उन तमाम संवैधानिक अधिकारों की बात करती है जो ना कांग्रेस करती है और ना ही भाजपा सरकार। एक सांपनाथ है तो एक नागनाथ, ये दोनों पार्टियां मिलकर बहुजनों को गुमराह करने का काम करती हैं। लगातार national dastak पे भी आरोप लगता है कि national dastak बसपाई हो गया है, national dastak bsp की खबरें दिखाता है। असल में हम उस पार्टी की खबर दिखाते हैं जो लगातार रोटी रो, रोजगार तमाम उन सामाजिक मुद्दों पर काम करती है, बात करती है, जो एक राजनीतिक पार्टियों को करना चाहिए। आप देखेंगे किस तरीके से बहुजन समाज के युवाओं को डंडा और झंडा हाथ में थमाकर गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। जब जब bsp की लहर जैसे जैसे बढ़ रही है, तमाम तरीके की खबरों को फैलाने का काम किया जा रहा है। लेकिन जौनपुर की सीट पर bsp सुप्रीमो मायावती ने बड़ा दाव चला है और किस तरीके से श्रीकला का टिकट काटकर bsp सांसद श्याम सिंह यादव जी को टिकट दिया गया है, ये ऐतिहासिक फैसला है। और जिस तरीके से लगातार मीडिया के जरिए अफवाह फैलाने का काम किया जा रहा है, बसपा के जरिए उसकी इमेज को धूमिल करने की कोशिश की जा रही है। तमाम बहुजनों से अपील है कि ऐसी फेक खबरों से आपको बचना चाहिए। लगातार लोग जो हैं वो सोशल मीडिया पर अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं कि क्या आखिर किस वजह से bsp सुप्रीमो मायावती ने श्रीकला का टिकट काटकर श्याम सिंह यादव को उम्मीदवार घोषित किया। गौरव लिखते हैं, बसपा के पदाधिकारियों के अनुसार धनंजय की पत्नी श्रीकला ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। समय रहते बसपा के सांसद श्याम सिंह यादव को टिकट दिया गया, वो आज नामांकन करेंगे। आप धनंजय ने क्यों मना किया, इस बात का कारण ढूंढना कोई मुश्किल नहीं। जेल से छूटने के बाद श्रीकला का प्रचार काफी ढीला हुआ था, जबकि उम्मीद प्रचार तेज होने की थी। इस प्रकरण के पीछे बड़ी वजह है। लगातार लोग इस तरीके से कह रहे हैं कि श्रीकला जो है वो जौनपुर की सीट से पहले बसपा से खड़ी हुई थी, अब उनका टिकट इसलिए काट दिया गया। लोग ऐसी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं कि उनकी प्रचार प्रसार में काफी ढील थी, वो नहीं चाहती थी, शायद उनका मन नहीं लग रहा था, शायद उनकी वैचारिक सहमति नहीं थी। आगे गौरव लिखते हैं कि आप निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे, धनंजय सिंह अगर लड़ते हैं तो बसपा से टिकट कटा, नहीं लड़े तो भाजपा से डर गए धनंजय सिंह। तो लगातार लोग तमाम तरीके की प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं। ये सांसद श्याम सिंह यादव है, प्रशासनिक अधिकारी रहे हैं। 2019 में सपा बसपा गठबंधन में बसपा प्रत्याशी के तौर पे इन्हें जौनपुर से जीत मिली थी। बाहुबली धनंजय की पत्नी का टिकट काटकर इन्हें पूर्ण प्रत्याशी बनाया गया है। ये कुछ कह रहे हैं, उसे आप सुन सकते हैं। तो टाइम्स ऑफ bsp ने बड़ा ट्वीट किया, बड़ी खबर, श्रीकला धनंजय धनंजय सिंह का टिकट काटकर देर रात bsp सुप्रीमो मायावती ने श्याम सिंह यादव को बना दिया उम्मीदवार। बसपा सांसद श्याम सिंह यादव को बताया जा रहा है कि देर रात मायावती जी ने उन्हें फोन कर कर दोबारा प्रत्याशी बनाए जाने की जानकारी दी। पूर्व सांसद धनंजय और जौनपुर से बसपा प्रत्याशी श्रीकला सिंह का टिकट कटा। श्याम सिंह यादव को नामांकन की तैयारी जो है वो तेज हो चुकी है और नामांकन की आज आखिरी तारीख है। जिस प्रकार bsp के सांसद श्याम सिंह यादव आज नामांकन करेंगे और श्रीकला की जिस तरीके से लोग अफवाहबाजी उड़ा रहे हैं, हो सकता है उनका वैचारिक मतभेद हो, वैचारिक सहमति ना हो, जिसके कारण चुनाव में ढीलापन के कारण bsp ने अपना उम्मीदवार जो है श्याम सिंह यादव को घोषित कर दिया। धनंजय की पत्नी श्रीकला जी को बसपा ने जौनपुर से लोकसभा प्रत्याशी बनाया था। आज उन्होंने भाजपा के दबाव में चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया। याद रहे, बसपा ने श्रीकला का टिकट नहीं काटा है, बल्कि उन्हें चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया। तो लगातार बसपा को लेकर तमाम तरीके की बातें बोली जाती हैं। bsp पे आरोप लगाया जाता है कि टिकट लेकर पैसा लड़ती है। आप देखेंगे कि लगातार डॉक्टर रितु हो, shambhu कुमार सिंह हो, इंदु चौधरी हो, ऐसे जो सामाजिक स्तर पर, वैचारिक स्तर पर लगातार काम कर रहे हैं, ऐसे लोगों को bsp ने टिकट देकर यह साबित किया कि bsp वैचारिक सहमति देखती है, सामाजिक जागरूकता देखती है, ना कि पैसे की गड्डियां देखती है। तमाम तरीके के अफवाहों से बचने का आप लोगों को प्रयास करना चाहिए। यूपी तक लिखता है बड़ी खबर, श्रीकला धनंजय का टिकट काटकर देर रात मायावती ने सांसद श्याम सिंह यादव को बना दिया उम्मीदवार। और जिस तरीके से लोगों के अंदर उत्साह दिखाई दे रहा है वो वाकई में काबिले तारीफ है। जौनपुर के धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला का टिकट कट गया, एक जीती हुई सीट हार गई। यह जब किसके कहने से हो रहा है समझ नहीं आ रहा है। गोदी मीडिया गलत खबर फैला रही है। जौनपुर से धनंजय की पत्नी का टिकट कट जाएगा, बहकावे में ना आए उम्मीदवार, श्रीकला सिंह ही रहेंगी, अफवाहों पर ध्यान न दे। ऐसे तमाम तरीके के लोग आरोप प्रत्यारोप भी लगा रहे हैं, जबकि उनका कहना है कि बीजेपी के डर की वजह से श्रीकला जी ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया। bsp ने फिलहाल इस बार अपना मौजूदा सांसद को ही बसपा से प्रत्याशी बनाने का फैसला लिया है। जिस तरीके से लगातार बसपा को लेके जो छवि खराब की जा रही है उसको लेके आपको बचने की जरूरत है। और जाते जाते bsp सुप्रीमो मायावती का ये बाइट सुनते जाइए। मेरी हुकूमत आप लोगों ने देखी है, कानून का राज चलता है, मेरे को बुलडोजर चलाने की जरूरत नहीं होती थी। सोचिए लगातार bsp सुप्रीमो मायावती।
मेरी हुकूमत में लॉ एंड ऑर्डर आप लोगों ने देखा है, कानून का राज चलता था मेरी हुकूमत में।
और जिसकी वजह से हमें वर्तमान बीजेपी की सरकार की तरह हमें कोई बुलडोजर चलाने की जरूरत नहीं पड़ी।
शासन में लॉ एंड ऑर्डर किस तरीके से काम कर रहा था। और आप उत्तर प्रदेश की अगर बात करें, तमाम राम राज्य जहां डबल इंजन की सरकार है, वहां पर किस तरीके से दलितों का उत्पीड़न, पिछड़ों का उत्पीड़न, आदिवासियों का उत्पीड़न, मुसलमानों पर अत्याचार हो रहा है और इस पर तमाम लोग जो हैं वो खामोश हैं। टीवी अखबार इन मुद्दों को अपने हेडलाइंस में शामिल नहीं करता, इसको अपने डिबेट में शामिल नहीं करता, लेकिन bsp को लेके तमाम तरीके का प्रोपेगेंडा दिन रात बैठकर चलाया जाता है। जौनपुर से बसपा सांसद श्याम सिंह ही होंगे बसपा लोकसभा प्रत्याशी। धनंजय सिंह के मना करने पर उनकी पत्नी श्रीकला का टिकट कट गया। बसपा पहले ही सीट से जीत चुकी थी, लगता है बसपा फिर से सीट को जीत पाएगी। बीजेपी की मिली भक्त, इसलिए बहन जी ने धनंजय की पत्नी का टिकट काट दिया। लगातार लोग अनुमान लगा रहे हैं। इसके साथ साथ bsp सुप्रीमो मायावती ने भी बड़ा ट्वीट किया। जिस तरीके से लगातार bsp की रैलियां हो रही हैं, उन्होंने कहा है कि सर्वाधिक है आज आगरा की विशाल चुनावी जनसभा सहित अपनी सभी जनसभाओं में केंद्र द्वारा थोड़ा फ्री राशन देकर वोट मांगने की चुनावी चाल निंदा करती हूँ। ये कोई उपकार नहीं बल्कि लोगों के टैक्स का ही धन है जो जनता पर खर्च हो रहा है। ऐसे हथकंडों से सावधानी बरतने की जरूरत है। फिर भी अब उसको लेकर पूरी तरह से गलत व फेक वीडियो बनाकर भाजपा के पक्ष में प्रचारित करने का बेहद अनुचित राजनीतिक प्रयास किया जा रहा है, जिसके संबंध में पुलिस व चुनाव आयोग को तत्काल सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जरूरत है। आप लगातार देखेंगे कि लोगों को गुमराह किया जा रहा है धर्म के नाम पर, कहीं लोगों को इमोशनली वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पर जिस तरीके से अपलोड किया जा रहा है, कहीं दंगे फसाद का वीडियोस, पुरानी वीडियोस को किस तरीके से तमाम बीजेपी कांग्रेस के आईटी सेल के लोग इसको प्रचार कर रहे हैं, इस पर चुनाव आयोग को संज्ञान लेना चाहिए। और सोचिए, फ्री राशन जनता को नहीं चाहिए, उनको अधिकार चाहिए, उनको रोटी रोजगार चाहिए और उनको नौकरियां चाहिए। सोचिए, तमाम पिछले दस सालों का डेटा उठाकर देखें तो एक भी युवा को रोजगार नहीं मिला। मैनिफेस्टो में विकास दिखाई देता है, लेकिन धरातल पे जब स्थिति आप देखेंगे वो खोखली साबित होती हुई दिखाई दे रही है। आपके बच्चे को भिखारी बनाया जा रहा है, आपके बच्चे को कटोरा जीवी बनाया जा रहा है, आपके बच्चे के हाथ में झुंझुना पकड़ाया जा रहा है। लेकिन फिलहाल bsp सुप्रीमो मायावती लगातार जिस तरीके से हमलावर हैं बीजेपी पर, इससे यही साबित होता है कि आने वाला टाइम बहुजनों का होगा। इस खबर पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। और श्रीकला ने किस तरीके से श्रीकला का bsp से टिकट कटा और श्याम सिंह यादव को उम्मीदवार फिर से बनाया है, इस पर आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।